हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपके पास लेकर आई हूँ स्टैंडर्ड फाइव का problem set 55। ओके, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है से वेदर राइट और रॉन्ग। ये नीचे दिए गए एग्जाम्पल से ये राइट है रॉन्ग है हमें यहाँ पे बताना है। सो, यहाँ पे फर्स्ट एग्जाम्पल क्या दिया है, 23 plus four is equal to four plus twenty three. यह सो यहाँ पे देखो इक्वालिटी शो की है इन दोनों ऑपरेशन की। सो 23 में 4 ऐड किए तो यहाँ पे आंसर क्या आता है 27। ओके, और 4 में 23 ऐड किए फिर भी क्या आता है 27 आते हैं। सो दिए गए ऑपरेशन में इक्वालिटी शो की है, इसका मतलब उनका क्या कहना था कि ये दोनों का आंसर क्या आता है सेम आता है। सो हमने निकाल लिया ये सेम ही आता है। सो ये राइट है रॉन्ग है, ये राइट है। ओके, अभी सेकेंड 9 plus four greater than twelve. So nine plus four कितने होते हैं 13, और 12 एज इट इज लिए हमने। इसमें क्या दिखा है ग्रेटर देन, ये ऑपरेशन जो है ये ग्रेटर दिखाया है। सो ऑब्वियसली 13 ग्रेटर है 12 से। सो ये क्या हो गया राइट हो गया कि नहीं। सो यहाँ पे हमें लिखना है राइट। ओके, अभी third one 9 plus four is less than twelve. So nine plus four thirteen होते हैं, 13 लेस देन हो गए क्या 12 से? नहीं, 13 ये ग्रेटर है। सो ये साइन यहाँ पे आना चाहिए था, ग्रेटर 13 के साइड में चाहिए था। सो ये 12 के साइड में गया है। सो ये क्या हो गया रॉन्ग हो गया कि नहीं। सो यहाँ पे हमें लिखना है wrong. Okay, four number 138 greater than 138, ये दोनों नंबर सेम ही है। सो यहाँ पे ग्रेटर देन लेस देन दिखाने का कोई मतलब ही नहीं है। सो यहाँ पे इक्वल साइन चाहिए था। सो ये रॉन्ग हो गया कि नहीं, क्योंकि दोनों नंबर सेम है। सो यहाँ पे इक्वल साइन चाहिए था, यहाँ पे ग्रेटर दिखाया है। सो ये रॉन्ग हो गया। ओके, फोर नंबर का लिखना है रॉन्ग। अभी फाइव नंबर यहाँ पे 138 लेस देन 138, ये दोनों भी क्या है सेम है, सेम नंबर है। सो यहाँ पे भी इक्वल चाहिए दिखाना चाहिए था, यहाँ पे भी क्या दिखाया है लेस देन दिखाया है। सो ये भी क्या हो गया रॉन्ग हो गया। ओके, अभी नेक्स्ट सिक्स नंबर 138 इक्वल टू 138। सो यहाँ पे ये दोनों नंबर सेम ही है, यहाँ पे इक्वल साइन दिखाया है। सो ये क्या हो गया राइट हो गया। ओके, अभी seven number four into seven is equal to thirty minus two. Okay, यहाँ पे माइनस साइन है। फोर इंटू सेवन किया ट्वेंटी एट आता है, थर्टी माइनस टू क्या है वो भी ट्वेंटी एट आता है। सो दोनों क्या है सेम सेम नंबर है, इक्वल साइन है। सो ये क्या हो गया राइट हो गया। सो यहाँ पे हमें लिखना है right. Okay, eight number 25 divided by 5 greater than 5। So 25 divided by 5 इसको ग्रेटर दिखाया है। सो ये ग्रेटर है क्या सचमुच वो हम देखते हैं। सो ये देखने के लिए हमें पहले इसको सॉल्व करना होगा। 25 को 5 से डिवाइड करना होगा। सो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा twenty five. So five by one यहाँ पे आंसर आ गया है, five by one greater than five. So जिस फ्रैक्शन दिया है ये फ्रैक्शन में अगर डिनोमिनेटर 1 आता है, फ्रैक्शन में अगर डिनोमिनेटर 1 आता है तो उस डिनोमिनेटर को हमें कंसिडर करना नहीं होता है। जब 1 होता है तो वो कंसिडर नहीं करना होता है। सो यहाँ पे ये कंसिडर नहीं करना है, इसका मतलब क्या है 5 ही है यहाँ पे। सो 5 ग्रेटर देन 5, तो ये सही है क्या? नहीं, ये दोनों नंबर 5 5 ही है। सो यहाँ पे इक्वल साइन चाहिए था, यहाँ पे ग्रेटर दिया है, तो ये क्या लिखना होगा हमें, ये क्या आ रहा है रॉन्ग आ रहा है। ओके, अभी nine number, five into eight is equal to eight into five. Five into eight किया तो फोर्टी आता है, एट इंटू फाइव किया तो भी फोर्टी आता है। सो दोनों का आंसर सेम सेम आता है। यहाँ पे इक्वल साइन है, नंबर सेम है, सो ये क्या हो गया, राइट हो गया। Okay, sixteen plus zero equal to zero. Sixteen में हमने जीरो ऐड कर लिए, कितने आते हैं, सिक्सटीन, और जीरो हमने एज इट इज़ लिखा, इक्वल साइन भी लिखा। सो सिक्सटीन इक्वल टू जीरो आता है क्या, ये दोनों सेम सेम है क्या, नहीं, तो यहाँ पे इक्वल साइन नहीं चाहिए था, यहाँ पे ग्रेटर साइन चाहिए था, और यहाँ पे इक्वल दिया है, सो ये क्या है, रॉन्ग है ना, सो हमें यहाँ पे लिखना है wrong. Sixteen plus zero is equal to sixteen. Sixteen हमने जीरो ऐड कर लिए, सिक्सटीन आते हैं, सिक्सटीन एज इट इज़ दिया, इक्वल साइन भी एज इट इज़ है। अभी दोनों इक्वल के दोनों साइड में सेम नंबर है, तो यही ये क्या है, राइट है, सिक्सटीन इक्वल टू सिक्सटीन, दोनों नंबर क्या है, इक्वल इक्वल है, सो यहाँ पे हमें राइट लिखना होगा। ओके, अभी twelve number, nine plus four is equal to twelve. So nine plus four कितने होते हैं, thirteen. So thirteen equal to twelve है क्या, दोनों इक्वल के दोनों साइड में सेम नंबर चाहिए होगी हमारे, तब हम ये राइट बोल सकते थे, पर ये दोनों साइड में सेम नंबर नहीं है, सो यहाँ पे हमें क्या लिखना है, रॉन्ग। ओके।